22 अक्टूबर क्या क्याती है आपकी राशी कैसा बितेगा आज आपका दिन आईए जानते हैं राशी फर्द सबसे पहले हम बात करेंगे मेश राशी की पराक्रम से कारे सिद्धी होगी अपनी तरफ से विवात को बढ़ावा ना दे अन्य मनस्ता बनेगी कल्यान कारी उपाई शनी दर्शन करें पक्षियों को दाना चुगाई विश्यब राशी पुराने मित्र मिलेंगे मनुरंजन होगा खटा मीठा अनुभव होगा शत्रू शांत रहेंगे विवेक से कारे करें कल्यान कारी उपाई तुर्गा मंदिर में ध्वज भेट करें माता का अशिरवाद ले मेथुन राशी हानी गष्ठ विवाद का समय चल रहा है धीरश धन्ना होगा अर्श स्वस्तिता रहेगी कल्यान कारी उपाई पीपल को मीठा जल चढ़ाए कुट्टे को रोटी दे कर्क राशी शत्रु कारे में भादा पहुचाएंगे जीवन साथी का स्वाज ठीक नहीं होगा कल्या विवाद से दूर रहे कल्यान कारी उपाई शिरजी को अर्क धतूरा बिल्व पत्र चढ़ाए सिहाराशी आँखों के रोगो तथा दुरघत्ना के प्रती सजग रहना होगा शत्रु, शाम्द रहेंगे हानी, कष्ट, मनुमाली नियर रहेगा कल्यान कारी उपाई हनुमान मंदिर में बैठ कर हनुमान मंत्र के जब करे कन्या राशी संतान के तरफ से रोग तथा दुरगटना से सचेत रहे हानी कर्ष्ठ खर्च दुरगटना का समय है धीरस धरे कल्यान कारी उपाई श्री कृष्ण शरणम मम का यथा शक्ति जब करे तुना राशी पराकरम विध्धी होगी कल्हा विवाद से दूर है खर्च तथा हानी में विध्धी होगी कल्यान कारी उपाई शिवजी के मंत्र का जब करे विध्धों का सम्मान करे बुर्षिक राशी जीवन साथी को कष्ट होगा कुछ हानी विवाद की संभावन रहेगी विप्रित लिंगी से लाब होगा विजय मिलेगी कल्यानकारी उपाय दुर्गाचन तथा मातापिता की सेवा शुब रहे धनुराशी इस्त्री को कष्ट जीवन साथी से सुप तथा कला विवाद वाहानी का नुभव होगा कुछ लाब के योग बनेंगे कल्यानकारी उपाय तणेश वंदना लाबकारी रहेगी मकर राशी यात्रा से लाब राज्य भय तथा विरूधी कष्ट देंगे मेल जोल का वेभार लाब देगा कल्यानकारी उपाय पीपल की सेवा बड़ू का अश्रिवाद शुब रहेगा कुमराशी शत्रू परास्थ होंगे कला विवार शान्थ होंगे दुरघटना से सावधानी आविशक है खर्च पर नियंतरन रखे कल्यानकारी उपाय करनेश जी के दर्शन तथा व्रत जनु का अश्रिवाद शुब रहेगा में राशी शत्रू पीड़ा देंगे हानी कष्ट कारक दिन रहेगा स्वास्थ ठीक नहीं रहेगा पराक्रम से लाब होगा कल्यानकारी उपाय माता पिता की सेवा तथश्यों विचारों से लाब होगा का सवास्थ पिता की से लाब होगा की से कर दो हमादे से लाब लगगा की स्वासिए और की सानी तो आपादे के रहेगा की साहिए प्याब होगा